आप देख रहे हैं इंडिया पब्लिक खबर और मैं हूँ अरजिता मिश्रा ये बात तो हम सभी जानते भी हैं और समझते भी हैं कि इशारों में बात करने की टेक्निक का इस्तिमाल करके हम अक्सर वो बाते भी कह सकते हैं जो हम शब्दों से नहीं समझा सकते लेकिन जब बात सियासक की हो तो यहां इशारों के माइने और भी बढ़ जाते हैं चाहे ये इशारे जुबानी हो या फिर संकेतों में लेकिन कयासों को हवा देने में ये इशारे बड़ा एहम किरदार निभाते हैं और कुछ यही हो रहा है इस वक्त बिहार में जहां इशा बिचारों में अब कयासों को हवा मिलनी एक बार फिर शुरू हो गई है कि क्या नीतीश कुमार वाकई बिहार चुनाव से पहले पाला एक बार फिर बदल सकते हैं बिहार विधान सभा में बीते दिन सदन की कार्यवाही चल रही थी लेकिन जब सदन में गोरिया कोठी के भाजपा विधायक देवेश कांत के सवाल का जवाब ग्रामीड कार्यमंतरी डॉक्टर अशोक चौधरी दे रहे थे उस वक्त कुछ ऐसा देखने को मिला जिससे बिहा के लिए सॉफ्ट कॉर्णर बनने लगा है और क्या नीतीश कुमार अगले साल होनी जा रहे बिहार विधान सभा चुनाओ से पहले बड़ा खेला कर सकते हैं तो चलिए ज़रा आपको बताते हैं सिलसले वार तरीके से कि आखिर क्या है पूरा मामला दरसल बिहार विधान सभा की कार्यवाही के दौरान सीम नीतीश कुमार सदन में पहले से मौजूद थे वही तेजस्वी यादव कार्यवाही शुरू होने के थोड़ी देर बाद विधान सभा पहुचे थे तेजस्वी यादव जब पहुचे उस वक्त सदन की कार्यवाही शुरू हो चुकी थी और तारांकित फ्रश्न पूछे जा रहे थे इसी बीच तेजस्वी यादव अपनी नेता प्रतिपक्ष की जगह पर जाकर बैट गए इसके बाद कुछी पल में सीम नीतीश कुमार से जब उनकी निगाहे मिली तो सीम ने हाथों से इशारा कर दिया ते व्यक्तिगत तोर पर मुख्यमंत्री का सम्मान करते हैं लेकिन राजनीतिक तोर पर उनकी ना कोई विचारधारा है और ना ही कोई नीती इशारों के बारों में उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री हमेशा इशारों में कुछ कहते हैं जिसका जवाब हम भी देते रहते हैं सवालों के बीच वक्फ अमेंजमेंट बिल को लेकर जेडियों के रवये पर उठ रहे सवालों के बीच भी जेडियों की तरफ से जवाब आया है। हम तमाम विपक्षी दल और इंडिया अलाइंस की लोग एक जुट है। अगर आप सम्विधान में विश्वास करते हैं और गांधी जी की विचारधारा में विश्वास करते हैं तो किसी भी कीवत पर इस बिल का समर्थन मत कीजिए। हाला कि आपके दिशा निर्देश पर आपकी पालची के नेताओं ने संसद में इस बिल का समर्थन किया है। और तो और बिहार की पूर्व मुख्यमंतरी राबडी देवी ने भी कहा कि वक्फ बोड को लेकर नीती इशकुमार की नीती सपश्ट नहीं है। कि नीती इशकुमार दोनों तरफ के माई बने हुए है। इस बिल को लेकर पटना में अलपसंख्यकों के द्वारा एक मीटिंग बुलाई गई थी लेकिन सीम उसमें शामिल नहीं हुए थे। उनको जाना चाहिए था। आकि दूसरे तरफ जेडियों ने वक्फ संशोधन विधेयक पर मुस्लिम संगठनों की चिंताओं को सुनने का फैसला किया है। पार्टी ने साफ किया है कि वो इन चिंताओं को संसदी या समीती या सरकार के सामने रखेगी। जेडियों के कार्यकारी अध्यक्ष संजेजहा ने मुसलिम नेताओं के साथ हुई बैठक की पुष्टी की है। संजेजान ने कहा कि जेडिऊ मुसलिम संगचनों से बिल की उन खास प्रावधानों के बारे में जानना चाहती है जिनसे उन्हें परिशानी है इससे पार्टी उन मुद्दों को सही जगा पर उचा सकेगी हाला कि संजे जहाने इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी कि उनकी पार्टी संसद में बिल का समर्थन करेगी या विरोध संजे जहाने कहा कि वक्त आने पर फैसला लिया जाएगा इसका मतलब है कि इस बिल पर अभी और विचार विमर्ष होगा ये फैसला सभी सदस्यों की सहमती से लिया गया है इससे ये भी पता चलता है कि इस बिल के कई पहलों पर अभी भी गंभीरता से विचार करने की जरूरत है गौर करने वाली बात यह है कि वक्फ बिल को लेकर पहले कहा जा रहा था कि नीतीश कुमार काफी कंसर्ट है और इसी के शुर्टे बीजेपी से खफा भी चल रहे हैं हाला कि उनके चुप्पी पर लगातार सवाल उठते रहे और उनके स्टैंड क्लियर करने को लेकर अटकले होती रहे यहां बड़ी बात यह है कि नीतीश कुमार बार बार कहते आ रहे हैं कि अब वो NDA का साथ कभी नहीं छोडेंगे तो वहीं विधान सभा में तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार के बीच इशारों में हुई बातचीत ने फिर से राजनीते खल चर्मचा दी है कुल मिला कर देखा जाए तो बिहार में अगले साल विधान सभा चुना होने है और उससे पहले नीतीश कुमार को लेकर टेजस्वी यादों के बयान के बाद से यही चर्चा शुरू हो गई है कि क्या नीतीश कुमार एक बार फिर अपना पाला बदल सकते है बहराल ये तो आने वाला वक्ती बताएगा लेकिन इतना तो तय है कि बिहार की राजनीती में जरूर अंदर-अंदर कुछ पक रहा है दोनों नेताओं के बीच क्या बादचीत हुई और क्या इसका मतलब रहा ये तो फिलहाल साफ नहीं है लेकिन इसने राजनीती गलियारों में हलचल जरूर पैदा कर दी है ऐसे में अब सबकी निगाहे नीतीश कुमार की अगले कदम पर है कि क्या वो अपने श्रब्दों पर काइन रहेंगे या फिर से कोई चौकाने वाला फैसला लेंगे और वकफबिल को लेकर अब नीतीश कुमार का क्या स्टैंड सामने आता है फिलहाल इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहें इंडिया पबलिक खबर हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना विलकुल न भूले